छत्तीसगढ़ में घोषणा पत्र को लेकर बीजेपी और कांग्रेस आमने सामने नजर आ रही है। कांग्रेस पार्टी ने अभी तक तीन प्रमुख घोषणाएँ की है तो वहीं बीजेपी भी आवास से संबंधित कई वादे करते हुए नजर आ रही है। 2018 के विधानसभा चुनावों में कांग्रेस पार्टी के लिए घोषणा पत्र में ही गेम चेंजर साबित हो गई थी और यही कारण है कि दोनों ही पार्टियाँ इस बार अपने अपने घोषणा पत्र पर विशेष ध्यान दे रही है। कांग्रेस पार्टी ने अब तक जातिगत जनगणना, 20 क्विंटल प्रति एकड़ धान खरीदी और 17.5 लाख परिवारों को आवास देने का वादा किया है। वहीं बीजेपी ने गरीबों को पचहत्तर हजार रुपये में मकान देने और पीएससी में हुई गड़बड़ियों को लेकर जाँच करवाने का एक बड़ा वादा किया है। फिलहाल दोनों ही पार्टियों ने अपने अपने घोषणा पत्र जारी तो नहीं किए हैं। घोषणा पत्र को लेकर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि हम जब विपक्ष में थे तो हमने कई घोषणाएँ की थी, किसानों की कर्ज कर्ज माफी, इसके अलावा हमने जनता से जो वादा किया था वो पूरा किया, लेकिन बीजेपी के पास में कोई मुद्दा नहीं है। उन्होंने अभी तक कोई भी बड़ी घोषणा नहीं की है। इनके इतने सारे केंद्रीय नेता यहाँ पर आ रहे हैं, जा रहे हैं, रैलियां कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने भी छत्तीसगढ़ के लिए कोई बड़ी घोषणा नहीं की है।